हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है बिकॉज आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपको यूट्यूब की अपडेट्स जो आती हैं English में, आपको प्रॉब्लम आती है उनको पढ़ने में या आप समझ नहीं पाते, तो आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन आपके लिए लेकर आया हूं जिससे अगर आपने एक महीना प्रैक्टिस कर लिया घर, अगर आपने घर पे बैठे एक या दो घंटे उस एप्लीकेशन को दे दिया तो भाई आपकी English बहुत अच्छी हो जाएगी। पहले मेरी भी English बहुत ख़राब थी, लेकिन जैसे जैसे मैं उसको यूज़ कर रहा हूँ एप्लीकेशंस को, उसके अंदर मतलब उसमें बेसिक से लेकर के एडवांस तक के है कि किस तरह से हम उस एप्लीकेशन की मदद से हम अपनी English को अच्छा कर सकते हैं। तो उस एप्लीकेशन का नाम है duolingo. आप देख सकते हैं मेरे राइट साइड में उसका लोगो कुछ ऐसा है। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, उसको डाउनलोड कर लेना। अब मैं आपको थोड़ा सा यूज करके दिखा देता हूं। तो दोस्तों अब चलता हूं सीधा अपने मोबाइल के डिस्प्ले पर और उसका यूज करने का तरीका आपको दिखा देता हूं। और भाई आपने अगर जो डेली का एक घंटा उस एप्लीकेशन को दे दिया तो भाई आपकी English भी बहुत अच्छी हो जाएगी।
तो दोस्तों आ चुका हूं मैं अपने मोबाइल की डिस्प्ले पर और सबसे पहले मैं जाऊंगा प्ले स्टोर में। ऑलरेडी मैंने सर्च किया हुआ है duolingo. यहाँ पे आपका duolingo और ये आप सबसे ऊपर देख सकते हैं duolingo learn English. इस पर क्लिक करेंगे आप। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। आपने इंस्टॉल कर ली। अब, अब आपको क्या करना है, आपको ओपन पर क्लिक करना है और आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा duolingo. ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दो ऑप्शन हैं, गेट स्टार्टिंग एंड नीचे लिखा हुआ है get already have an account. ठीक है, तो हमें यहाँ पर कोई अकाउंट नहीं है, हमें गेट स्टार्ट करना है। ठीक है, यहाँ पर आपको बहुत सारी लैंग्वेजेस आपको मिल जाएंगी, जिस भी लैंग्वेज में आप सीखना चाहते हो, मतलब आप जो English सीखोगे किसी भी लैंग्वेज में आप सीख सकते हो। तो हम यहाँ पर English कर देंगे सबसे ऊपर वाला। ठीक है, उसके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अभी यहाँ पे कुछ लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या लिखा हो, आपको हमारे बारे में कैसे पता चला। इसके अंदर ऑप्शंस दिए हुए हैं टिकटॉक से, टीवी से, ऐप स्टोर से, फेसबुक, इंस्टाग्राम से, यूट्यूब, दोस्तों या परिवार के लोगों से। उसके बाद नीचे है न्यूज़ आर्टिकल्स या ब्लॉग से, गूगल सर्च से या अन्य। यहाँ पर हमको पता चला फेसबुक और इंस्टाग्राम, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद उसके बाद आपसे फिर पूछेगा आपको कितनी English आती है। मुझे थोड़े ही शब्द आते हैं, मुझे आम बातचीत करने में कोई दिक्कत नहीं होती, मेरा भाषा की समझ का केवल इंटरमीडिएट या उससे ऊपर है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे मुझे, मुझे थोड़े ही शब्द आते हैं, क्योंकि आप अगर जो परफेक्ट नहीं होंगे तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक कर दोगे। उसके बाद आपके यहाँ पर फिर ऑप्शन आता है आप English क्यों सीखना चाहते हो। ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। पढ़ाई के लिए, नौकरी के लिए, यात्रा करने के लिए, परिवार और दोस्त के लिए, दिमाग के इस्तेमाल के लिए या संस्कृति के बारे में जानने के लिए या फिर अन्य। हमें जो English सीखनी है वो भाई अपनी पढ़ाई के लिए सीखनी है, तो हमने पढ़ाई पर क्लिक कर दिया। उसके बाद कोर्स की जानकारी, ठीक है, English में पढ़ना, लिखना, बोलना और सुनना सीखें और व्याकरण के बारे में भी जानें। जारी रखें पर क्लिक कर देंगे। जारी रखने के बाद फिर आपके पास एक और ऑप्शन आएगा, एक लक्ष्य चुने। इसके अंदर बोल रहा है आसान, साधारण, गंभीर या ज़बरदस्त। मतलब आपको जो English का जो लेवल है वो आसान भाषा में सीखना चाह रहे हो, साधारण में या गंभीर या ज़बरदस्त। हम यहाँ पे आसान भाषा कर देंगे, पाँच मिनट रोज और जारी रखें। अपना लेवल जानने में हमारी मदद करें, ठीक है। पहली बार English सीख रहे हैं, उसके बाद नीचे लिखा हुआ है पहले से थोड़ी English आती है। जैसा आपको थोड़ी English आती है या आप नए हो तो भाई जैसा यहाँ पर मेरे को थोड़ी English आती है तो मैं इस पर क्लिक करके यहाँ पर नीचे ऑप्शन है जारी रखें, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। चलिए चलिए आपका लेवल जानें। ये छोटा सा टेस्ट आपका लेवल जानने का आसान और सटीक तरीका है ताकि आप बिल्कुल ठीक जगह से सीखना शुरू करें। उसके बाद टेस्ट शुरू करें। ये हम यहाँ से टेस्ट को शुरू कर देते हैं। जब टेस्ट शुरू कर देंगे, जब टेस्ट शुरू करेंगे तो आपके पास उस इस तरह के ऑप्शन आएंगे।
Her name is Neha.
पहला क्वेश्चन क्या है इसमें, इस वाक्य का अनुवाद करें। हर नेम is Neha, ठीक है। तो यहाँ पर आप नीचे देखेंगे भाई क्या बोल रहा है ये, इसमें आप है ना इस पर सिर्फ टच करोगे और टच करने के बाद पूरा नाम जो आप जो जो टच करोगे वहाँ पे, मतलब जो इन्होंने लिखा हुआ है हर नेम is Neha, ये आपको हिंदी में लिखना है। वहाँ पर आपको लिखना नहीं, आपको सिर्फ टच करके पूरा सेंटेंस बनाना है। चलो मैं एक सेंटेंस बना के दिखाता हूँ आपको। हर नेम is Neha, इसका मतलब वो हिंदी में उसका नाम नेहा है। तो सबसे पहले उसका नाम नेहा है, ठीक है, और चेक करें, देखो बहुत अच्छे। तो मतलब इसका लेवल, हमारा लेवल ये चेक कर रहा है, तो जारी रखें इसको।
I am not fine.
यहाँ पर लिखा हुआ है बहुत सिंपल सा question, I am not fine. तो I am not fine मतलब मैं ठीक नहीं हूँ। तो इसमें सबसे पहले मैं ठीक नहीं हूँ, चेक करें, वाओ सही जवाब, ठीक है। उसके बाद फिर जारी रखेंगे इसको हम। यहाँ पर लिखा हुआ है तुम्हारी पत्नी लंबी है, तो इसका मतलब अब हिंदी में आ गया। अब इसका देखो नीचे आप देख सकते हैं English में लिखा हुआ है, अब इसको English में ट्रांसलेट करना है। तुम्हारी पत्नी लंबी है, your wife is tall, check करें, ये देखो भाई सही जवाब।
Your wife is tall.
उसके बाद इसको हम जारी रखेंगे, शानदार, चलिए इसे थोड़ा और कठिन बनाएं। तो दोस्तों आप इस तरह से इस तरह से आप प्रैक्टिस कर सकते हो अपनी English की। तो भाई आपको अपनी जो English है बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। आप बहुत सारी चीज़ें हैं भाई, हर कोई आज के टाइम में जैसा कहीं ट्रैवल करते हैं या हम आ, कहीं टिकट बुक करते हैं या हमें यूट्यूब की अपडेट्स के बारे में बहुत सारी चीज़ें हम नहीं समझ पाते, लेकिन इस इस एप्लीकेशन के माध्यम से आप समझ सकते हैं। तो आप यहाँ से अगर जो आपको और जारी रखना है तो आप यहाँ से जारी रख सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, बास्केटबॉल एक बढ़िया खेल है। तो इस तरह से आप सेंटेंसेस बना सकते हो दोस्तों।
दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये एप्लीकेशन अच्छी लगी होगी। एप्लीकेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ एक अच्छा सा कमेंट जरूर कर देना और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक शेयर और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.